नमस्कार, जय हिंद। पूर्व सैनिकों और dependents के लिए जॉब अपॉर्चुनिटी के साथ dependents के लिए top trending professional courses for dependents, इसमें पार्ट वन हम लेके आए हैं। और यहाँ पे आ, कुछ ऐसे कोर्सेस हैं जो ट्रेंडिंग में हैं और dependents के लिए ज़रूर इन फ्यूचर के लिए उनके काम में आ सकते हैं, वो उसके लिए सोच सकते हैं इन कोर्सेज के बारे में। तो स्टार्ट करते हैं। और ये अभी ट्रेंडिंग में है ये सब कोर्सेज, और ज़रूरी नहीं है कि केवल इतने ही हैं। ये हमारा पार्ट वन है और इसमें हम और दूसरे और भी पार्ट्स में इंक्लूड करेंगे और कौन कौन से इसमें प्रोफेशनल कोर्सेज आ सकते हैं। अब प्रोफेशनल कोर्सेज ही क्यों इसमें डिस्कस किया जा रहा है, क्योंकि ये जो प्रोफेशनल कोर्सेज हैं ये आपको गवर्नमेंट jobs की लाइन में खड़े होने से बचाएगा और इसमें कैरियर अपॉर्चुनिटी बाकी कोर्सेज के मुकाबले, जो कन्वेंशनल कोर्सेज हैं उसके मुकाबले इसमें ज़्यादा है। तो चलिए डिस्कस करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहला फुल स्टैक डेवलपर। अब एक एक करके हम उसको डिटेल नहीं करेंगे, एक केवल आपको एक प्रीफेस दे रहे हैं। आप उसको डिटेल अगर जानना है तो आप उसको सर्च कर लें और उसके बारे में ज़्यादा जानकारी प्राप्त कर लें। नेक्स्ट है डेटा साइंस। उसके बाद जो तीसरा ट्रेंडिंग कोर्स है वो है क्लाउड कंप्यूटिंग। नेक्स्ट है प्रोजेक्ट मैनेजमेंट। और ये जितने भी कोर्सेस हैं ये पूरे वर्ल्ड वाइड अभी ट्रेंडिंग में चल रहे हैं, तो इसके बारे में सोच सकते हैं dependents of exserviceman. उसके बाद है फिफ्थ है बिजनेस एनालिस्ट्स। नेक्स्ट है चार्टर्ड फाइनेंशियल एनालिस्ट। उसके बाद है digital marketing. And of course ये ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों मोड में इसे किया जा सकता है। अच्छे मौके हैं, बहुत सारे ऐसे प्लेटफॉर्म्स हैं जहां पे डिजिटल मार्केटिंग कोर्सेज भी कराए जा रहे हैं, शॉर्ट टर्म, लॉन्ग टर्म। उसके बाद है मशीन लर्निंग। नौ नंबर पे है, नाइन्थ पे है वेल्थ मैनेजमेंट। उसके बाद जो टेंथ है वो है मेडिकल एंड बायोलॉजिकल साइंस। तो ये सब कुछ थे। इसके बाद नेक्स्ट पार्ट्स में जो अगले पार्ट है हमारा, सेकंड पार्ट, थर्ड पार्ट और जो आएगा नेक्स्ट पार्ट, उसमें बाकी जो कोर्सेस हैं ट्रेंडिंग कोर्सेस उसको हम डिस्कस करेंगे। तो ये तो था प्रोफेशनल कोर्सेस फॉर dependents. अब हम डिस्कस करेंगे jobs. ये GOLDEN OPPURTUNITY है एक्स सर्विसमैन एंड dependents दोनों के लिए for the state of Punjab. यहाँ पे जो vacancy आया है पंजाब गवर्नमेंट से, वो एक स्पेशल vacancy इसलिए क्योंकि अमूमन जितने भी वैकेंसीज आते हैं पंजाब स्पेशल और हरियाणा साइड से, वहाँ पे एक्स सर्विसमैन के साथ साथ dependents का भी मतलब उसमें vacancy रहता है, उसमें उसमें स्थान रहता है। तो अब यहाँ पे जो vacancy आया है वो Punjab subordinate services selection board P triple S B. Advertisement number इसका आप देख सकते हैं पांच दो हजार तेईस। इसमें बहुत सारे पोस्ट पोस्ट्स हैं और टोटल इसमें जो vacancy है वो है एक सौ सत्तावन। ऑनलाइन मोड में इसके लिए एप्लीकेशन फिल हो रहे हैं।
तीस अगस्त से सत्ताईस सितंबर दो हज़ार तेईस तक भरे जाएंगे, यानी टोटल जो लास्ट डेट है वो है twenty seventh of September two thousand twenty three. Selection process क्या होगा? रिटन टेस्ट होगा, स्किल टेस्ट या फिजिकल टेस्ट जो भी एप्लीकेबल है वो होगा, उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और फाइनली मेडिकल एग्जामिनेशन होगा। Official website, notification link, apply link सब कुछ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां जाके चेक कर सकते हैं। अब जो यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट वैकेंसीज, सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे कि यहाँ पोस्ट कौन कौन से हैं। हम वही उसी पोस्ट को डिस्कस करेंगे जिसमें एक्स सर्विसमैन और dependents के लिए vacancy है। तो सबसे पहला जिसमें हम जो vacancy है वो है रिसर्च असिस्टेंट या otherwise it is called investigation assistant. इसमें जो vacancy है वो है टोटल vacancy उनचास, एक्स सर्विसमैन के लिए इसमें सिक्स vacancy है इंक्लूडिंग dependents. दूसरा जो है जो पोस्ट जिसमें vacancy है वो है जूनियर ऑडिटर। इसमें टोटल साठ पोस्ट है और इसमें जो रिजर्व vacancy है एक्स सर्विसमैन और dependents के लिए वो है आठ। एंड तीसरा जो पोस्ट है वो है इंस्ट्रक्टर। इंस्ट्रक्टर के लिए यहाँ पे टोटल पोस्ट है पच्चीस और इसमें जो एक्स सर्विसमैन और dependents के लिए vacancy है वो है तीन। तो टोटल vacancy यहाँ पे सत्रह रिजर्व्ड है dependents और एक्स सर्विसमैन। अब आ, आ, कहानी ये है कि इसमें सबसे पहले तो जो प्रायोरिटी मिलेगा वो एक्स सर्विसमैन को मिलेगा इसके लिए, और एक्स सर्विसमैन ना होने की स्थिति में, ना पूरा होने की स्थिति में dependents को, को प्रायोरिटी दी जाएगी। तो यहाँ पे बताने का उद्देश्य ये है कि यहाँ जितने भी वैकेंसीज हैं उसमें मैक्सिमम केसेस में एक्स सर्विसमैन एप्लीकेबल होंगे ही नहीं, मतलब जरूरी नहीं है कि एप्लीकेबल हों, क्योंकि इस, इसमें जो क्यू आर मांग रहा है वो ज़्यादातर फेवर करेंगे dependents के लिए। अब यहाँ एक्स सर्विसमैन और डिपेंडेंट अगर अप्लाई कर रहे हैं तो उनके लिए जो एप्लीकेशन फ़ी है वो दो सौ रुपया है। एप्लीकेशन प्रोसेस आप यहाँ पे डिटेल में चेक कर लेंगे किस तरह से अप्लाई करना है। अब जो पोस्ट के लिए जो जितने पोस्ट हैं एक्स सर्विसमैन dependents के लिए वो कौन कौन से पोस्ट हैं हम तो डिस्कस कर चुके हैं, उसके लिए क्वालिफिकेशन क्या चाहिए उसको देख लेते हैं। तो इन्वेस्टिगेशन असिस्टेंट या रिसर्च असिस्टेंट, ये जो इसके लिए जो क्वालिफिकेशन चाहिए वो है B S C non medical या ऑनर्स, या तो फिर बीटेक सिविल से होना चाहिए, सिविल इंजीनियरिंग से, या P G post graduation in Hindi, English या पंजाबी से होना चाहिए। तो ये तो था इन्वेस्टिगेशन असिस्टेंट के लिए। दूसरा जो vacancy था वो था जूनियर ऑडिटर के लिए। अब इसमें जो vacancy है बीकॉम चाहिए या एमकॉम चाहिए।
ये तो क्लैरिटी आ गया। उसके बाद है इंस्ट्रक्टर का पोस्ट। अब इस पोस्ट के लिए ग्रेजुएशन चाहिए और पंजाबी में स्टेनोग्राफी चाहिए, तो ये चीज चाहिए। अब इसमें डिफेंस ग्रेजुएशन सर्टिफिकेट कहीं भी इसका ये मान्य नहीं है, यहाँ पे ये वैलिड नहीं होगा यहीं कहीं के भी किसी भी पोस्ट के लिए। तो इसीलिए मैं हम बोल रहे थे कि यहाँ पे जो ये जो वैकेंसीज हैं ये ज्यादातर फेवर करेगा dependents of exserviceman के लिए। अब इसका सिलेक्शन प्रोसेस रिटन एग्जाम होगा और रिटन एग्जाम का जो सिलेबस है बाकी डिटेल्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। स्किल टेस्ट या फिजिकल टेस्ट दोनों में से जो भी एप्लीकेबल है वो होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होंगे और मेडिकल एग्जामिनेशन होंगे फाइनल में। तो ये तो था प्रोसेस, सिलेक्शन प्रोसेस एक मोटे तौर पे हमने एक प्रीफेस दे दिया। अब बाकी आप डिस्कशन डिटेल्ड एनालिसिस आप नोटिफिकेशन को पढ़ लें, और नोटिफिकेशन पंजाबी लैंग्वेज में है, ये तो केवल एक, एक मोटे तौर पे एक बताया गया, पंजाबी लैंग्वेज में है, लोकल लैंग्वेज में है, आराम से इसको समझ सकते हैं, पढ़ सकते हैं। अब ये था तो था आ, कुछ इंपॉर्टेंट ट्रेंडिंग प्रोफेशनल कोर्सेज और jobs for dependents and ex serviceman. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए अपडेट और नए जॉब अपडेट के साथ, नए welfare अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।